आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आ रहा हूँ इसमें Folk Dance Festival जो भी TCS ने अभी तक पेपर कराए हैं जैसे आपका दिल्ली पुलिस हो गया इस्टेनोग्राफर हो गया उनके सारे question मैं लेके आ रहा हूँ ये question most important है ये आपका part 2 है इससे पहले part 1 में बना चुका तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप comment करें बताएं आपको वीडियो कैसे लगी और share करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को subscribe जरूर करें तो शुरू करते हैं पहला question है गोटी पुआ लोकनति सैली निमखित में से कि आपको बताना है option यह है यह आपका practice होगा ठीक है आपने पढ़ लिया होगा लेकिन यह practice आप एक बार कर लेंगे तो आपको यह याद हो जाएंगे और अगर आप practice और करना चाहते हैं तो मेरा facebook group join कर लें वहां मैं हमेशा gs और reasoning maths के question share करता हूँ तो वहां आप जरूर उस तो second option इसका answer हो जाएगा next question करते है next question है तिरपुरा का एक पर्मुख पर्व जिसमें पालतु पस्वों और धन संपत्ति के देवी देताओं की पूजा की जाती है यह बताना है कौन सा पर्व है ऐसा तो इसका answer हो जाएगा आपका first option गरिया पूजा ठीक है next question करते है next question है आपको पहुच कर लेना है पहले खुछ से बताना है फिर देखना answer क्या है next question है आपका मड़े नामक जंजाती पर्व पारंपरीक रूप से निंखित में से किस राजी से संबंधित है यह आपको बताना है तो इसका answer हो जाएगा मड़े नामक जंजाती पर्व जो है यह कौ जान से राजिस से संबंधित यह आपको बताना है तो इसका answer हो जाएगा आपका third option नागालेंड नागालेंड से है next question करते है पावल कुट नामक जंजाती पर्व पारंपरीक रूप से निंखित में से किस राजी से यह आपको बताना है पावल कुट जो है इसका answer हो यह आपके किस राजी से आपको बताना है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका second option राजिस्तान लोटिया नामगीत और पंखीडा आपको पता होगा यह कहां से हैं राजिस्तान से next question करते है next है चाम मास्क नत्य जोकी भारत का परसिद्द लोग नत्य निंखित में से किस अनी देश में बनाया जाता है तो आपको बताना है चाम मास्क किस अनी देश में बनाया जाता है ये कौन से राजी का लोग नती है चाम मास्क तो ये आप कहेंगे अगर भारत में कहेंगे तो इस सिक्किम का है तो कौन से और देश में वनाया जाता है इसका अंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्सन भूटान में तो भूटान इसका अंसर हो जाएगा चाम मास्क का नेक्स्ट है आपका परसिद्ध कामाख्या मंदिर निम्खित में से किस राजी में इस्तित है यहाँ अंबु बाची मेला लगता है यह आपको पता होने ची तो परसिद्ध कामाख्या मंदिर कहा है आपका फर्स्ट आपसन हो जाएगा असम राजी में next question करते हैं next है आपका तुलूनी महुत्सव का आयोजन निम्खित में से किस राजी में किया जाता है तो आप देखिए इसका अंसर हो जाएगा आपका first option नागलेंड नागलेंड के आप सारे याद कर लीजे यह आपका तुलूनी महुत्सव है इसके पहले यह में से आया था वो भी आपका नागलेंड का था next question है लोग चितर कला की पट्टी चितर सहली निम्खित में से किस राजी से संब्धित है आपको बताना है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका उडिसा राजी से तो पट्टी चितर सहली कौन से तो आपका कही से आपका उडिसा राजी से यह यह अपका हो गया उत्तर परदेश का next question है आपका कप्ले पर हस्त चितर कारी की पारंपरिक कला कलमकारी की सुरुत निम्खित में से किस राजी में हुई थी आपको पताना है तो कलमकारी की सुरुत किस राजी में हुई थी इसका अंसर हो जाएगा आपका second option आंधर पर्देश next question करते हैं next question है वास्तु कला कि सरकी सहली किस आधुनिक राजे से संब्दीत है तो सरकी सहली आपको बताना है तो सरकी सहली में बहुत सारे आपको भवन ये आपको मिल जाएगी मस्जिद मिल जाएगी आपको ये आपको कहां मिलेंगी ये आपको मिलेंगी उत्तर पर्देश में तो सरकी सहली कहां से संब्दीत है उत्तर पर्देश से है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका fourth option नेक्सक्quet कूशिन है, निम्कित में से कौन सी नत्यसेली हर्याना से संबेदत कौन सी है तो आपको बताना है, इसका अंसर हो जाएगा फोर्ट ओप्षन फाग नेक्सक्quet कूशिन हो जाएगा, एक तमिल परो है, जिसे मंदिर की मूर्तियों को एक अनुष्ठानी इस्नान कराने के लिए एक जुलूस में सुभा यात्रा द्वारा एक जल निकाय तक ले जाया जाता है तो इसका आंसर आपको बताना है तो कौन सा परो है इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्सन मासी मागम नेक्स कुशन करते हैँ नेक्स कुशन है धननगर निमखित राजियों के इंसासित परदेशों में किसका पूझा नत्य है तो आपको बताना है किसका पूझा नत्य है धननगर तो इसका आंसर हो जाएगा second option गोवा राजी का नेक्स क्रेशन है आपका भारत की निमखित जनजातियों में कौन सी जनजाती बनेश्वर त्योहर बनाती है तो आपको बताना है बनेश्वर त्योहर कौन सी जनजाती बनाती है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका फोर्ट आप्सन भील जनजाती ये कहां पाये जाते है गु इसका अंशल हो जाएगा आपका फोर्थ ओप्सन राजिस्तान, ठीक है, येक्स्ट कॉश्टन करते हैं, नेक्स्ट कॉश्टन है, पारंपरिक, रंगमंच कला, माच, निमखित में से किस राजी से सम्बदीते हैं आपको बताना है, तो माच किस राजी से तो इसका अंसर हो जाएगा आपका second option मध्य पर्देश next question करते है next question है आपका चापचर कुट त्योहन इंखित में से किस राजी में मनाया जाता है तो अभी ये भी मैंने बताया था पावल कुट पूछा था पावल कुट और चापचर कुट कौन से राजी में मनाया जाता है इसका अंसर हो जाएगा आपका third option मिजोरम next question करते है next है आपका आजी लामू निंखित में से किस राजी का एक महत्वण लोक नतिया अजी लामू किस राजी का है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका first option अरूलाञचल परदेश का next question करते है next question है this question है आप कमेंट जरूर करिये जिससे मुझे भी पता चलता है कि लोक वीडिए को देख रहे हैं और मुझे भी अच्छा लगता है आगे वीडियो बनाने के लिए भी मुझे अंदर से लगता है कि हाँ लोग देख रहे हैं वीडियो तो अच्छा लगता है तो आप कमेंट जरूर करें लाइक करें और सेयर जरूर करें वीडियो को नेक्स कुशन देखते हैं नेक्स कुशन है च्छतिस गड़ में सुवा लोगनती करते समय महलाई निंखित में से किस पक्छी की तरह अभी नहीं करती है तो इसका अंसर हो जाएगा फॉर्ट ऑप्सन तोता और सुवा लोगनती ऐसा भी पूछा जा सकता है सुवा लोगनती क इसका अंसर आपका क्या हो जाएगा च्छतिस गड़ नेक्स कुशन करते हैं नेक्स्ट है आपका पंग लहाब सोल का पर्व परमुक रूप से कौन से राजी में मनाया जाता है आपको बताना है तो इसका अंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्सन सिक्किम राजी में नेक्स कु से कौं सी निंकित में से कौन सी च्छाहू नतिकी एक सैली नहीं हैं तो यहां पर मईर उभриз सेरिकल्ला छौण और पुरूलिय च्छौण το कौन सी नहीं है सिसका ङरता हो महत्सों के दोरान मनाया जाता है इजी सा कुछिन है इसका अंसर आपका क्या हो जाएगा थर्ड ऑप्सन खुजरात नेक्स्ट कुछिन करते हैं नेक्स्ट है मेगाले का लोगप्री फसल कटाईत यहार निमखित में से कौन सा है तो आप देखिए बहुत सारे फसल कटाईत य यहार होते हैं हर राजी में मनाया जाते हैं तो इसमें मेगाले का कौन सा फसल कटाईत यहार है तो इसका अंसर आपका हो जाएगा सेकेंड ऑप्सन वंगाला नेक्स्ट कुछिन करते हैं विसू निमखित में से किस राजी के परसिद्ध यहारों में से एक है आपको बताना इसका अंसर हो जाएगा ओडम का परो कहाम नहीं जाता है ठर्ड ओप्सन केरल नेक्स कुशन करते हैं नेक्स्ट है प्रसिद्ध सास्त्री गाय का गिर्जा देवी हिंदुस्तानी सास्त्री संगीत की सैली की प्रवर्तक थी आपको बताना है तो किस सहली की प्रवर्तक थी इसका आंसर हो जाएगा आपका third option ठुमरी Next question है आपका निम्खित में से किस राजी का एक परसिद्य लोगनत्य दुमल है तो दुमल कहां का है तो यह आपको बताना है यह कहां का है आपका जम्मू कस्मीर का Next question है पारंपरिक दसावतार नाम की रंगमंच सहली निम्खित में से किस छेतर से सम्मंदित है इसका आंसर आपको बताना है तो यह किस छेतर से सम्मंदित है दसावतार इसका आंसर हो जाएगा fourth conquer next question is, असम की पारंपरिक संक्सकिती के संदर में भावना एक क्या है, तो भावना क्या है, इसका आनसर हो जाएगा, first option, रंग मन्च का रूख है, next है आपका, मंडूक सब्दम निम्खित में से किस नतिस हैली का एक मूल तत्व है, आपको बताना है तो एक किस नतिस है लिगा है इसका अंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्सन कुचिपुरी कहां का है आंधर प्रदेश नेक्स कुचिपुरी की टोड़ा जिन जाती का सबसे महतुपुर्ण त्योहार निंखित में से कौन सा है तो आपको बताना है कौन सा है महतुपुर्ण त्योहार नील गिरी की टोड़ा जिन जाती का तो इसका अंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्सन बोडो जिन जाती कहां पाय नेक्स्ट कुश्चन है आपका नेक्स्ट है गुरू गोविंसी और मुगलों के बीच हुए युद्ध में बीरगर्ती प्राप्त करने वाले युद्धाओं की आद में पंजाब में कौन पंजाब में आयुजित किया जाता है पंजाब में तो यहाँ पर इसका आंसर हो आया सूपीवात से संबनीता आपको बताना है तो कौन सी से लिए है तो इसका आँसर हो जाएगा आपका थर्ड ओप्सन कववाली नेक्स्ट कुश्चन है आपका किरसी पर आधारित धार्मिक नुवाखाई त्योहार निंखित में से किस राज में मनाया जाता है मैंने अंबुबाची मिला असं में है आयोजित किया जाता है अब कौन से यहाँ पर दिया गिया है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा थर्ड ओप्सन गुहार्टी ठीक है असंगा तो नेक्स्ट है आपका जिज्या निंखित में से किस राजी का परसिद्ध सांग्सिद लोकनत्य आपको बताना है चिजिया तो यह आपका इसका अंसर हो जाएगा आपका सेकेंड ओप्सन भिहार का नेक्स्ट है निंखित में से कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है तो भवई जो है यह आपका गुजरात का है तमासा आपका उत्रखन का नहीं है तमासा कहां का है आप ब रूप पाए जाते है नेक्स कुश्चन है आपका परसिद्ध सास्त्री नत्य की रुकमणी देवी अरुंडेल किस नत्य सहली से जुड़ी है या आपको बताना है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्सन भरत नात्यम से जुड़ी हुए जो आपका तमिल नाड आपका परसिद्धा सिन्हा नेक्स कुश्चन करते हैं नेक्स कुश्चन भारत की निमखित में से किस लोगनत्य सहली में नर्तक अपने सिर पर कलस रखकर संतुलन मनाए रखते हुए नत्य करते हैं तो कौन से राजी कौन सा आपका लोकनति सहली है इसका अंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्सन करा गट्टम नेक्स्ट क्रेशन करते हैं नेक्स्ट है आपका याओ सांग त्योहार मुखी रूप से निकित में से किस राजी में मनाये जाता है याओ सांग तो आपको बताना है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका फोर्थ ऑप्सन मडिपूर में नेक्स कुशन है नागलेंड के आओ लोगों द्वारा मनये जाने वाला नम्खित में से कौन सा परूसामुदाई घनिष्टा दरसाथ है तो आपको बताना है तो इसका अंसर आपका हो जाएगा मुआत्सो है आपका परूस यानि कि त्योहार मुआत्सो नागलेंड का नेक्स्ट है आपका निम्खित में से कौन सी नदी तिरपुरा में पौस सक्रांती मेले से संबनी थे तो आपको बताना है कौन सी नदी पौस सक्रांती मेले से संबनी थे तिरपुरा की तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गुम्ती नदी ठीक है गुम्ती नदी next question है आपका आसारी बीजिया एक प्रतिस्तिक संक्रित परो जो वर्सा रितु के आगमन पर मनाया जाता है तो इसका आंसर आपका है कौन सा परो है वो है आपका कच्छ नवर से फोर्थ आप्सन इसका आंसर हो जाएगा next है भारत की नतिसहलियों के संदर वुमैन उनकित में से कौन सा युग में सही नहीं है या आपको बताना है कौन सा युग में सही नहीं है तो आप देखें गोटी पुआ मैंने सबसे पहला कुश्च न बताया था ओडिसा का है काल बेलिया राजिस्तान का ये भी अब जैसे आपने यह याद कर लिया आपको पता होगी तो आप एक आप्सन इल्मिनेट कर सकते है तो काल बिलिया राजिस्तान का सही है सत्रिय अरसम का है गोमाइरा जो है वो करनाटक का नहीं यह गोमाइरा जो है वा आपका कहां का है वेस्ट बंगाल का है तो इसकांसर आपका क्या हो जाएगा थार्ड पुर्च Profess ना सबेस्छ तो गौडिया जो है आपका 4th option इसकांसरोजाणा का पूरी भाग का एक सास्ती नटिया Next question करते है सिंकिम में नेपाली समोधाय यका reviewed नटिया तो कौन सा सामोध नटिया नेपाली समोधाय का जिंकिम में इसकांसरोजाणा थर्ड ओप्सन मरूनी Next question करते है नेक्स्ट है आपका पुली कली भारत के निमखित राजियों में से किसकी एक मनुरजन लोग कला है आपको बताना है पुली कली तो कौन सी राजिस है इसकांसर हो जाएगा इसकेंड ओप्सन केरल से नेक्स्ट क्रिशन देखते हैं नेक्स्ट है वेसा का पोया त्योहार जो मई में पूर्णीमा के दिन मनाया जाता है निमखित में से किस धर्म से संबंदित है तो वेसा का पोया किस धर्म से संबंदित है ये त्योहार ये आपको बताना है इसकांसर हो जाएगा आपका थर्ड option बहुत धर्म से, नेक्स्ट है आपका सत्रियान निम्खित में से किस राजी की प्रसिद्ध नत्फ नाट का परदसन कला है तो सत्रिया किस राजी से है, इसका सरता है, इसका रोजाएगा, आपका second option असम्ग राजी पारमपरिक भारती त्योहर है जिसे दिनों की आउधी में मनाया जाता है तो कितने दिनों की आउधी में मनाया जाता है ये जो है आपका बस्तर दसरा कौन से राजी का ये भी आपको पता होना चाहिए 36 राजी का एक त्योहर है तो ये कितने दिनों की आउधी में मनाया जात यह भी फेमस है यह बहुत बार पूछा जाता है तो इसकांसर आपका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्सन असंग नेक्स्ट करते हैं नेक्स्ट है भारत का निंखित में से कौन सा छेतर अपने सौंडोल नति नामक लोक नति के लिए परसिड़ है तो सौंडोल कौन सा आपका छेतर नेक्स्ट करते हैं नेक्स्ट है राजिस्टान की निंखित में से किस इस्टान पर परसिद्ध बेड़ेस्वर मेला एजुद किया जाता है सबसे पहले आपको यह बता होने चाहिए राजिस्टान अब आपको यह बताना है कौन से इस्टान पर इसकांसर हो जाएगा फोर् इसका आंसर हो जाएगा आपका second option जारखन नेक्स क्वेशन करते हैं दिवासो नामक जन्जाती परुव पारमतरिक रोप से इनकितम से किस राजी से सम्मझ दिवासो तो यह आपको बताना है तो दिवासो आपका गुजरात से गुजरात से जो भी है वो भी बताएं और जिन् आपकी प्रैक्टिस है आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए मैं जल्ली जल्ली बता रहा हूं ताकि आपको जादे टाइम न लगे आपका समय प्रबादना हो नेक्स्ट क्वेशन करते हैं नेक्स्ट है गाथा गायन का एक स्वरुप दसकठे निम्खित में से कहां पर चल लिए नेक्स्ट है आपका होजागरी नत्य रियांग समुदाई की एक आदिवासी नत्य सहली है जो निम्खित में से किस राजी के इंसासित प्रदे से संब्दीत है होजागरी तो इसका आपका फर्स्ट आप्सन तिरपुरा नेक्स्ट है गरिया पूजा अप्रेल के तीस होते हैं यही क्विश्चन रिपीट होते हैं तो आप पूरा देखें तो आपको जरूर फायदा मिलेगा नेक्स्ट क्विश्चन है पंजाब में हर साल 13 या 14 अप्रेल को मनाये जाने वाला फसल कटाई उत्सव है और या सिक समुदाई के खालसा पंथ के जन्म का प्रतीक ह तो कौन सा आपका फसल कटाई उत्सव है तो आपको बताना है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका थर्ड ओप्सन बैसाखी नेक्स्ट क्रेशन करते हैं उरुपका राजी का पारंपरिक जोहार है तो उरुपका कौन से राजी का पारंपरिक जोहार है इसका अंसर हो प्रसिद्ध सांग्स्रिट कारिक्रम है नेक्स्ट निम्खित में से किस्ट योहर को वर्स 2018 में युनेस्को की मानवता कि अमूर्थ सांग्स्रिट बिरासतों की प्रतिनिदी सूची में अंकित किया गया था तो इसका अंसर हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्सन राम लिला ने प्रतु बली महा मस्त का विकेश महत्सर नामकुट्सर निम्खित में से किस इस्तान से संब्धित है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका स्रवण बेल गोला और यह कहां है स्रवण बेल गोला आपका करनाटक में नेक्स्ट कुशिन करते हैं Next है राजजगीर नति महस साती नति की व्यापक लोक्त प्रिता को दर्साता है या निम्खित में से किस राजजगी के इन्सासित परदे से संब्धित है आपको बताना है तो कौन से राजगी से है इसका अंसर हो जाएगा कितने रस हैं आपको बताना है इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन नौ नेक्स्ट कुशन देखते हैं नेक्स्ट है निम्खित में से कौन सा त्योहर मनिपूर में मनाया जाता है आपको बताना है मनिपूर में कौन सा त्योहर मनाया जाता है इसका अंसर हो जाएगा आपका fourth option यो सांग या यो सांग ठीक है next है आपका बैशलों कभी सिद्धेंद्र योगी ने किस सास्ती नत्य की रचना की थी आपको बताना है इसका अंसर हो जाएगा आपका first option कुछी पूरी next question देखते हैं जाट जाटी निम्खित राज्य के इंसासित परदेशों में किसका सरोधिक लोग नत्य है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका second option बिहार अभी हमने पढ़ा था राजगीर भी कहां का है बिहार का है next question है मांडू महुत्सा निम्खित में से किस राज्य का परसिद्यत योहार है मांडू महुत्सा किस राज्य का है परसिद्यत योहार इसका अंसर हो जाएगा first option मद्धी परदेश next question है घूमर निम्खित में से किस राज्य का पारंपरिक लोग नत्य है तो आपको बताना है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका fourth option घुमर राजिस्तान ईजी है सभी को पता है Next question है निमखित में से किस सास्त्री नत्य का मूल सदिर अट्टम के प्राची नत्य से जुड़ा हुआ आपको बताना है तो किस सास्ती नत्य का इसका अंसर हो जाएगा फोर्ट आप्सन भरत नाटियम नेक्स कुश्चन है इला अरून और अल्ला जिलाई बाई किस राजी की लोग गाई के हैं आपको बताना है किस राजी की हैं इसका अंसर हो जाएगा आपका third option राजिस्तान राजिकी next question है निम्खित में से कौन सा लोकनाति तिरपुरा राजिसे संबंद नहीं रखता तो आप देखिए वांगला नत्य जो तिरपुरा से है हमने बताया होजागरी आपका तिरपुरा से है गरिया तिरपुरा से है यह तीनों नत्य पूछे जा चुके आप देख रहे हैं तीनों नत्य पूछे भी जा चुके तो यहां पर जो अंसर हो जाएगा इसका first option मुखोटा नत्य तो वांगला होजागरी गरिया जो है यह आपका तीनों कहां से है तिरपुरा से है next question देखते हैं, next question है यहां इसका हर साल हिंदू कलेंडर के किस मेहने में मनाया जाताए आपको बताना है पर्य Kin stories परु किस मेहने में मनाया जाता इस глав ました. सुनश यक्टेंर तो आहांसर होजागरी देखे दुबारा repeat होगे कितनी बार repeat हो रहा है, यह मैंने repeat नहीं किया, यह exam में ही repeat हो है, तो आप देख सकते हैं, यही question repeat होते हैं, तो आप जरूर वीडियो को देखें, पूरा देखें, next question है, होजागरी, रींग, आदिवास्यों, द्वारा किया जाने वाला नत्य है, जो राजी में किया जाता है, कौन से राजी में इसका आंसर हो जागा, फर्स्ट ऑप्सन तिरपूरा, next question है, धिमसा एक लोग नत्य है, जो की जनजातियों द्वारा मनाय जाता है, तो कहां की द्वारा कौन से राजी की आंदर प्रदेश की, तो फर्स्ट ऑप्सन इसका आंसर हो जाएगा, next है, अंबू बाची मिला, सहर में देवी सकती के मंदर में मनाय जाने वाले एक धार्म अनुष्ठान है, तो कहां है अंबू बाची मिला, मैंने आपको बताया था, यह आपक आसम में, तो आसम के गुहाटी में, फूर्ट ऑप्सन इसका आंसर हो जाएगा, next है, ओटन थुलूल भारत के निम्खित में से किस राजी से सम्बंदित एक नति से लिए, इसको आपको बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा, आपका फूर्थ ऑप्सन केरल, next question करते है, next ह केरल का सबसे लोकप्रित योहार, ओडम, निम्खित में से किस मल्यालम महने में मनाया जाता है, आपको बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्सन, चिंगम, next question है, आपका निम्खित में से कौन सा केरल का एक नति रूप है, केरल का नति रूप कौन सा है, आ नाडू। नेक्स ग्षेन देखते हैं, नेक्स डेकली संक्स्किति पर मुगल प्रभाव की कारण निम्खित में से किस सास्ती नत्य को पुनर्जीवन प्राप्त हो है? तो किस सास्ती नत्य को इस कांसर है? आपका second option कथा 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 कहा है? यूपी का है। नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं, नेक्स्ट है निम्खित में से कौन सा लोग संगीत का एक रूप है, जो मुखी रूप से पस्ची मंगाल राज से संबंदित है, तो इसकांसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्सन बाउल, नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं, नेक्स्ट है भ उसमें पूछे गए, रिसेंटली जो भी पेपर करा हैं, उसमें पूछे गए, सारे डांस फॉर्म, परवत्योहार, मेले, सहली, सारे मेने करा दिये हैं, दो वीडियो हैं, आप इन दोनों को जरूर देखें, आपको जरूर फायदा होगा और इनी से क्वेश्चन आएगा, औ क्योंकि कम क्वेश्चन है और एक नमबर आपका बन जाएगा जरूर, तो यहीं पर इस वीडियो को खतम करते हैं, और आप वीडियो को पूरा देखें, पसंद आती तो आप इसे लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, थैंक्यू सूमच